ज़िंदगी में किसी भी काम को शुरू करने से पहले हम कई बार सोचते हैं और क्या सोचते हैं कि अगर हार गया तो क्या होगा। ये जो सोच है, इसको कैसे बदला जाए, उसी पर यह कहानी है एक स्टैंड अप कॉमेडियन की, जो धीरे धीरे प्रसिद्ध होता जा रहा था। एक बार किसी मैगजीन के रिपोर्टर ने उसको एक इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया। जैसा कि हर इंटरव्यू में होता है, सामने वाले को मालूम नहीं होता कि उससे क्या पूछा जा सकता है। वैसा ही एक प्रश्न उस रिपोर्टर ने कॉमेडियन से पूछा। उसने पूछा कि ऐसा कौन सा रिकॉर्ड है जो आप भविष्य में तोड़ना चाहते हैं? इस कॉमेडियन के पास कोई जवाब ही नहीं था। इसने ऐसा कुछ सोचा ही नहीं था तो इसने कहा, मैंने इस बारे में तो कुछ सोचा नहीं है। रिपोर्टर बोला, आप कुछ तो बताइए मतलब हमें कुछ तो लिखना ही होगा। तो इस कॉमेडियन ने थोड़ा सोचा और कहा कि एक रिकॉर्ड है जिसे मैं तोड़ना चाहता हूँ, एक मिनट में सबसे ज़्यादा वर्ड्स बोलने का रिकॉर्ड। रिपोर्टर ने फटाफट वो जवाब लिख दिया। मैगजीन छपी तो काफ़ी लोगों ने उसको पढ़ा और साक्षात्कार काफ़ी प्रचलित हो गया। सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग होने लगा कि क्या ये कॉमेडियन रिकॉर्ड बना सकता है। कॉमेडियन के लिए एक बड़ी आफत आ गई। वो देख रहा था कि ये क्या ड्रामा चालू हो गया है। तभी उसके पास एक चैनल से कॉल आता है कि आज शाम आपको ओपन चैलेंज दिया जाता है, आप हमारे चैनल पे आइए और एक मिनट में सबसे ज़्यादा वर्ड्स बोलकर रिकॉर्ड अपने नाम कर लीजिए। इसको लग रहा था कि ये क्या मुसीबत आ गई है। शाम होते ही न्यूज़ चैनल की गाड़ी इसके घर पहुंच गई इसको लेने के लिए। इसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या होगा। यही सोचे जा रहा था कि हार गया तो क्या होगा। जैसे जैसे ऑफिस के करीब पहुंच रहा था, इसने अपनी सोच को बदलना शुरू किया और इसने सोचा कि अगर हार भी गया तो क्या ही होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कुछ दिन तक बातें करेंगे कि इससे रिकॉर्ड नहीं बना, थोड़ा बहुत बुरा कह देंगे, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होगा। ये स्टूडियो में गया और इस बार इसने सोचा कि अगर जीत गया तो क्या होगा। अभी जहां पहुंचा हूं यहां से और ऊपर चला जाऊंगा, दुनिया मुझे जानेगी और मेरा खुद का आत्मबल भी बढ़ेगा। इसका एक मिनट का चैलेंज शुरू हुआ और इस बंदे ने कमाल कर दिखाया। वो रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया और इसे खुद पर यकीन हुआ कि जीत गया तो क्या होगा, यही सोचना ज़रूरी है। ये कहानी हमें बहुत बड़ी बात बताती है कि ज़िंदगी बदलनी है तो अपनी सोच बदलिए। कई बार हम यही सोचते रहते हैं कि हार गया तो क्या होगा। वो जो हम सोच रहे होते हैं धीरे धीरे हम पर इतना हावी हो जाता है कि हमारे आसपास वही होने लगता है जो हम सोच रहे थे। लाइफ में पॉजिटिव सोचना शुरू कीजिए। जीत गया तो क्या होगा, जब ये फीलिंग आपके अंदर आएगी तो ऐसी कोई मंजिल नहीं है जो आप नहीं पा सकते। साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।